हेलो दोस्तों टेक्निक रूसमा अप लोग का स्वागत थे और दोस्तों फाइनली हमारे पास आ चुका है शाओमी का मी A3 और टेंक्स टू सलीम बाबा टेक्निकल जिन्होंने मुझे ये टाइम पर भेजा है वैसे ये चाइना में अलड़ी लॉंच हो चुका था मी CC9E बनके और इंडिया में इसी नाम से जो वह देखने को मिलेगा अभी मी A series का one of the most awaited smartphone है मी A3 जो Android 1 के साथ में आता है और ये वर्ल्ड का पहला smartphone है जिसमें आपको Snapdragon 665 वाला processor मिलता है जो की 11Nm पर है बहुत इंट्रेस्टिंग है काफिस सारी चीज़ आपको मिलती है वैसे फिलाल के लिए दो वेरिंट्स के न्दर लॉंच हो है 4GB की RAM 64GB storage और 4GB RAM 128GB की storage हमारे पर जो है वो 464 है और इसकी जो प्राइस है वो 15-20 के बीच में लेकिन एंडिया में हमें 15,000 के आसपास जो वो देखने को मिलेगा ये वीडियो दोस्तों आप देखते रहे हैं मी A3 में आपको क्या कुछ खास देखने को मिलता है मैं आप लोगों यहाँ पर सारी चांग का रिशोडियो में जो वो दे रहता हूँ अब स्पेक्स के बात करें दोस्तों यहाँ पर आपको 6.088 इंच की एक OLED वाली HD प्लस की यहाँ पर जो डिस्पेय मिलती है और यहाँ पर आपको 19.5-9 का एसपेक रिश्यू मिलता है गोरिले गरस 5 के आपको यहाँ पर प्रेटेक्शन देखने को मिलती है अब उपर की तर आपको यहाँ पर Qualcomm Snapdragon 665 वाला प्रोसेसर मिलता है 2 GHz के उपर है यह 11 NM वाला है और Adreno 610 वाला आपको GPU मिलता है यह सब कुछ एकदम नया है और जो Android score निकल कर आया था वह एक लाग 40,000 के असपास आया था और performance की बात कर रहे हो तो जी हाँ आप PUBG वगरा इसमें अच्छे स खेल सकते हैं गेमिंग आप इसमें अच्छे से कर सकेगे उसमें कोई शक्त नहीं है आप उसको Snapdragon 660 और 675 वाले का बीच वाला बोल सकते है उसके अलावा दोस्तों आपको triple rear facing camera मिलता है 48 plus 8 plus 2 megapixel का और जो primary camera है दोस्तों उसमें आपको Sony वाला sensor मिलता है मैंने online सब जगा चेक 4K वीडियो शूट कर सकते हैं आपको यहाप पर full HD में EIS मिलता है और साथ में आपको 240 एपस पर slow motion भी मिलता है night mode वगरा भी आपको मिल जाता है साथ में आपको 8 megapixel का ultra white sensor मिलता है और उसके लावा आपको 2 megapixel का depth sensor भी देखने को मिल जाता है 32 megapixel की AI वाली जोगो selfie मिलती है बहुत इच्छी बात है F2.0 का अपर चले पोर्टिट ब्यूटी आपको यहाँ पर भी जोगो देखने को मिल जाता है 4030 image के आपको बैटरी मिलती है और पहली बार किसी Xiaomi की Mi A series में आपको higher capacity वाली बैटरी मिलती है जो अच्छी बात है आपको 18 watt के fast charging का support मिलता है quick charge 3 है लेकिन unfortunately box में सिर्फ 10 watt का आपको charger मिलता है यार पता नहीं Indian variant में वो लोग fast charger देंगी के नहीं देंगे लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ 10 watt का charger box में दिया गया है तो यह है दोस्तों इसकी कुछ complete specs आप फड़ावट से box को यहाँ पर open करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हमने box को open कर दिया है सबसे फिल आप देखिए आपको कुछ documentation यहाँ पर मिलेंगे और यह है इसके कुछ user manual warranty card और उसके अलवा आपको यहाँ पर एक back case जो दिया गया एकदम normal सा simple सा आपको यहाँ पर back case मिलता है SIM ejector pin भी यहाँ पर जो लगी गई है उसके अलवा दोस्तों हमारे phone की तरफ जो आप देखिंगे आपको कुछ इस तरह की का मिलता है वैसे specially मैंने Salim Bhabha से blue color मंगा है तो आप देखिंगे कुछ इस तरह की का है पीछे यहाँ पर दोस्तों वैसे आपको एक glass pack मिलता है और साथ में आपको gorilla glass 5 की production भी जो वो इंच की screen है तो काफी compact है काफी हलका फुलका सा यह phone है तो one hand use के लिए आपको दोस्तों यह phone काफी भाज आएगा उसके अलावा दोस्तों remaining content की बात करो दूसकी मिन आप से कहा था 10 watt का आपको यहाँ पर charger दिया गया है और साथ में आपको type C cable भी यहाँ पर जो देखने को म और इसको boot करेंगे उससे बिल आपको physical order देता हूं नीचे देखिएंगे आपको speaker, outwind और type C port आपको यहाँ पर देखने को मिलता है उसके अलावा left side में आपको यहाँ पर SIM tray मिलता है unfortunately यहाँ पर dedicated microSD card का slot नहीं मिलता है लेकिन hybrid slot दिया है तो आप चाये तो memory card लगा सकते है अच्छी बात है जो नहीं यहाँ पर me A3 में दिया है तो यहाँ दोस्तों हमने phone को जो बूट कर दिया आप देख सकते हैं obviously आपको यहाँ पर android 1 मिलता है पूरा के पूरा stock android है और यहाँ पर इसका फायदा ही होता है कोई third party apps नहीं मिलेगा कोई फालतू के ads आपको यहाँ देखने को ही मिलेंगे आप देखेंगे हम जाते about के अंदर me A3 दिखाया जा रहा है और नीचे देखेंगे obviously आपको android 9 Pie order the box मिलता है तो एक चीज़ आपको यहाँ पर अच्छी देखने को मिल जाती है वैसे है आप दोस्तों डिस्प्ले के अंदर आपको जो डाक मोड का option वह दिया है कि आप देखेंगे device theme में आप गर में इसको डाक करता हूँ तो यह यह apps वगरा को डाक नहीं करता है बस यह app drawer वगरा को यह notification पैनल को डाक कर देता है बाकि यह इसमें सारी चीज़ों को यह डाक नहीं करता है हो सकता update के दौआ इसको fix कर देंगे और हाँ आपक इसको बोलते है real life test आप देखेंगे कितने time बात जब मैंने test किया फिर खुला face एक बाद दिखा रहता हूँ जी हाँ तो properly अगर आप सही करेंगे तो यह खुल जाएगा कुछ इस तरिकी का काफी slow है face unlock की बात करेंगे तो यहा face unlock आपको अच्छा मिल जाता है face एक बाद द मिलता है जो अच्छी बात है और साथ में अगर आप में camera to API की बात करूं तो वह भी आपको यहाँ पर जो देखने को मिलता है और साथ में दोस्तों इसके निदर जो storage आपको UFS 2.1 के साथ में मिलती है और प्लस आपको LPDDR 4X के RAM का support मिलता है तो यह सब चीज़ से आपको व यहाँ ज्यादा तर तो आप देख सकते कुछ इस तरह की कि आपको quality मिलती है मैं dedicated camera review इसका बनाओंगा तो आपको बहुत अच्छे samples दूँगा और comparison भी यहाँ पर दोस्तों में future में करूंगा वैसे night के अदर आपको night mode मिल जाता है तो आप उससे अच्छे कासे night के अंदर pictures इस से compare करते तो आपको इसमें काफी अच्छी improvements जो देखने को मिलती है बस एक ही concern है कि आपको सिफ HD plus की display दिया है इसको बढ़ा सकते थे dedicated microSD card यहाँ पर दे सकते थे और दोस्तों processor जो है वो at least 730 या फिर नहीं दे सकते थे तो कोई बात है 675 तो दे सकते थे लेकिन ये एक लाइक करना मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नहीं वीडियो के साथ तिल इन वे ग्रेट डे एंड आल्वेस कीप स्मालिंग